हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आपको यहां पे स्क्रीन पे दो इंडिकेटर देखने को मिल रहे होंगे। सबसे पहला जो नॉर्मल RSI indicator है वो यहाँ पे हमने यूज किया है। दूसरा यहाँ पे हमने एक लैगवी RSI indicator use किया है, जिसको आप न्यू RSI indicator भी बोल सकते हो। अब RSI indicator तो है ही, अब यहाँ पे हम इस न्यू RSI indicator को क्यों लाए हैं आप लोग ये सोच रहे होंगे। तो चलिए सबसे पहले वो कंफ्यूजन दूर कर देते हैं। तो उससे पहले RSI का काम क्या है? RSI हमें ये बताता है कि कब हमारा मार्केट क्या है, ओवरबॉट है, और कब हमारा मार्केट आपका ओवरसोल्ड है, ये इंडिकेशन हमें देता है, ठीक है। लेकिन हमें जो नॉर्मल RSI indicator उसमें मल्टीपल टाइम्स नॉइज देखने को मिलते हैं, यानी ये हमें फॉल्स इंडिकेशन देता है। कैसे, यही मैं आपको एग्जांपल के थ्रू बता रहा हूँ। देखिए ये इस पर्टिकुलर लेवल के ऊपर गया, यानी दिखा रहा है कि मार्केट ओवरबॉट है, यहाँ पे भी दिखा रहा है कि मार्केट ओवरबॉट है, और यहाँ पे भी दिखा रहा है कि मार्केट ओवरबॉट है। अगर हम इसके बात को मानते हुए यहीं पे हम क्या कर देते हैं, हम सेल साइड वाला ट्रेड ले लेते हैं, तो क्या हो जाएगा, मार्केट ऊपर गया, हमारा स्टॉप लॉस हिट होगा और अल्टीमेट हम कहाँ पे जाएंगे, हम जाएंगे लॉस में। अब लॉस में हम क्यों गए, क्योंकि हमने RSI पे भरोसा किया और RSI ने यहाँ पे हमें फॉल्स इंडिकेशन दिया कि मार्केट ओवरबॉट हो गया है। तो RSI में इस तरीके के मल्टीपल जो नॉइज है वो हमें रेगुलर बेसिस पे देखने को मिलता है। अब हमें क्या करना होगा, इस तरीके के नॉइज को फिल्टर करना होगा, और इस तरीके के नॉइज को आप नॉर्मल RSI indicator से फिल्टर नहीं कर सकते, बहुत मुश्किल है। तो इसी के लिए हमने यहाँ पे क्या किया, एक न्यू RSI indicator से इसको रिप्लेस किया है, और न्यू RSI indicator इस तरह के जो नॉइज रहता है उसको आसानी से फिल्टर करके देगा। बस आपको मेरी बातों पर भरोसा नहीं करना है, मैं सब कुछ आपको दिखा रहा हूं, आप भी इसको टेस्ट कीजिए। अगर आपको सही लगता है तो क्या करना है, नॉर्मल RSI indicator को छोड़ना है, यानी नॉर्मल RSI indicator की जगह पे आपको LAGUERRE RSI indicator use करना है। आज के वीडियो में हम यही आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं। क्यों, अब ये समझना है। सबसे पहले इसको देखिए, क्या लाइन आपका 20 के नीचे आ गया, इसमें जो लेवल है ये भी आपका 20 है और ये भी आपका 80 है। अब क्या 20 के नीचे से ये लाइन गया और 20 के ऊपर आ गया, तो ये हमें क्या दिखा रहा है कि यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ जा सकते हैं। ध्यान रखना, बाई साइड की तरफ तभी जाएंगे जब ये लाइन आपका 20 के नीचे से स्टार्ट होके 20 के ऊपर आ जाए, तो हमें यहाँ पे बाई करना है। अब देखिए लगभग हमारा इस लेवल के आसपास क्या बनेगा, एक बाई साइड वाला ट्रेड बनेगा, जो भी स्विंग लो बनेगा वहां पे हम अपना क्या रख देंगे, स्टॉप लॉस रख देंगे। अब यहाँ पे क्या हुआ, ये लाइन 80 के ऊपर जाके फ्लैट हो गया। अब आप भी बोलोगे कि ये भी दिखा रहा है कि मार्केट ओवरबॉट है। अब यहीं पे ये कंफ्यूजन दूर करना है कि ये दिखा रहा है कि मार्केट ओवरबॉट नहीं है, ये ये इंडिकेशन देता ही नहीं है। तो ये इंडिकेशन क्या देता है, ये इंडिकेशन देता है कि जो बायर्स है उस बायर्स में यहाँ पे स्ट्रेंथ बना हुआ, यानी यहाँ पे बायर्स स्ट्रांग है उसका ये इंडिकेशन देता है। यानी उस पूरे फेज में क्या है कि बायर्स के पास कंटिन्यूसली स्ट्रेंथ बना हुआ है, जबकि इसी फेज में RSI ने हमें तीन बार दिखा दिया कि मार्केट क्या हो गया, ओवरबॉट हो गया, जबकि ये कहीं पे भी मार्केट के कमजोरी को इंडिकेट नहीं कर रहा है। और इस पूरे फेज में अगर आप देखेंगे तो मार्केट आपका कंटिन्यूसली क्या किया, ऊपर साइड की तरफ गया, यानी अपसाइड जर्नी कंटिन्यू किया है। अब यहाँ पे हमें सेल साइड की तरफ ट्रेड कब लेना, आपको जब भी प्रॉफिट बुक करना हो टारगेट के हिसाब से बुक कर सकते हैं, नहीं तो प्राइस अगर आपका 80 के नीचे आ गया तो यहाँ पे आप प्रॉफिट बुक कर सकते हो। और यहीं पे हमें क्या करना, सेल साइड वाला ट्रेड लेना। जैसे 80 के एबव से 80 को ब्रेक करके नीचे आया तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा बनेगा सेल साइड वाला ट्रेड बेस्ड ऑन जो LAGUERRE RSI indicator, जो न्यू RSI indicator है उसके बेसिस पे। अब इस पॉइंट पे अगर हम बात करें तो प्राइस कहाँ पे है, इस पर्टिकुलर लेवल करीब हमारा सेल साइड वाला ट्रेड बनेगा। प्रीवियस स्विंग आया, ये हमारे लिए स्टॉप लॉस के रूप में काम करेगा और ये नीचे आके वापस से फ्लैट हो गया। तो फ्लैट होने का मतलब ये नहीं है कि मार्केट यहाँ पे आपका ओवरसोल्ड हो गया। ये क्या दिखा रहा है, ये दिखा रहा है कि अब किसके पास स्ट्रेंथ है, अब स्ट्रेंथ है आपका सेलर्स के पास है। That means to हमें यहाँ पे सेल साइड वाला ट्रेड लेना, उसको कंटिन्यू करना है। और इस फेज में अगर हमें कोई ट्रेड लेना भी है तो स्ट्रेंथ किसके पास है, सेलर्स के पास है। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे सेल साइड वाला ही ट्रेड लेंगे। यानी कौन सा ट्रेड कब लेना है ये हमें एकदम क्लियरिटी के साथ बता रहा है और यहाँ पे कोई भी कंफ्यूजन, कोई भी नॉइस देखने को नहीं मिलेगा, जिसके कारण से हम अपने लॉसेस को अवॉइड कर सकते हैं। तो जो कंफ्यूजन आपका RSI क्रिएट कर रहा था, हम जो वीडियो बनाते हैं इसमें जो ट्रेडिंग में कंफ्यूजन होता है उस कंफ्यूजन को दूर करने की कोशिश करते हैं और उस कंफ्यूजन की जगह पे आपको क्लियरिटी देते हैं। जैसे ही मार्केट में क्लियरिटी रहेगा आप लॉसेस नहीं करोगे। अगर बाई चांस लॉसेस भी होता है तो उस लॉस को आसानी से आप रिकवर कर सकते हो, बस आपके ट्रेड में क्लियरिटी होना चाहिए। तो यहाँ पे हमने क्या किया, हमने ये सारा काम किया रिलायंस के डेली चार्ट में। देख सकते हैं किस तरीके से ये पूरा का पूरा आपका पिक्चर क्लियर कर दिया कि कब बायर्स के पास स्ट्रेंथ है, कब सेलर्स के पास स्ट्रेंथ है। लेकिन इसमें डिमेरिट क्या है, इसमें डिमेरिट है कि इसका इस्तेमाल आप 5 मिनट टाइम फ्रेम में नहीं कर सकते, यानी एकदम लोअर टाइम फ्रेम में नहीं कर सकते हैं, एक लिमिटेड टाइम फ्रेम है वहां पे आप कर सकते हैं। जैसे मैं दूसरा एग्जाम्पल आपको दिखा रहा हूँ, निफ्टी में आ गए, निफ्टी के 30 मिनट टाइम फ्रेम में आ गए। 30 मिनट से जैसे ही आप लोअर टाइम फ्रेम में जाओगे, यहाँ पे जो इसका एक्यूरेसी लेवल है वो आपको बहुत कम देखने को मिलेगा। और एक और डिमेरिट्स है जो कि RSI में भी है और इसमें भी है, वो क्या है कि जब भी मार्केट आपका GAP UP हो या फिर गैप डाउन हो तो उस टाइम पे इसका इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि ये सटीक इंफॉर्मेशन नहीं देता। GAP UP या गैप डाउन के बेसिस पे वो एडजस्ट करने की कोशिश करता है। तो इस टाइम पे RSI और जो ये LAGUERRE RSI, न्यू RSI है, इस पे भी आपको भरोसा नहीं करना है। तो इसका इस्तेमाल GAP UP या गैप डाउन में नहीं करेंगे और एकदम लोअर टाइम फ्रेम में नहीं करेंगे। मिनिमम आप 30 मिनट के टाइम फ्रेम में कर सकते हैं। अब इसमें भी जैसे यहीं पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे क्या हुआ, मार्केट आपका अप साइड की तरफ इंडिकेशन दिया है, और वो भी अप साइड की तरफ इंडिकेशन कब दिया है, ये गैप अप के बाद, यानी मार्केट जो यहाँ पे गैप अप लिया इसके बेसिस पे अपसाइड की तरफ इंडिकेशन दिया है। तो इस इंडिकेशन को हमें फॉलो नहीं करना है। तो हमें इंडिकेशन को फॉलो कब करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे इस फेज में देखिए, यहाँ पे क्या किया, मार्केट कंटिन्यू चल रहा है, यानी मार्केट आपका गैप अप ओपन हुआ, ठीक है, उसके बाद मार्केट के बीच में ये सेल साइड की तरफ सिग्नल दिया, तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, सेल साइड की तरफ ट्रेड लेंगे, यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस बन जाएगा और थोड़ा ही सही लेकिन ये ट्रेड हमें प्रॉफिट बना के दिया है। तो ऐसे ही हमें काम करने की जरूरत है। जैसे यहीं पर भी आप देख लीजिए, बाई सिग्नल दिया, बाई साइड की तरफ सिग्नल दिया, लेकिन ये जो बाई साइड की तरफ सिग्नल दिया कब दिया, मार्केट आपका जो गैप अप ओपन हुआ उसके बेसिस पे ये बाय सिग्नल दिया है। तो इस सिग्नल को फॉलो नहीं करना, यानी जब भी हमें गैप अप या गैप डाउन के बेसिस पे कोई भी सिग्नल देता है उसको फॉलो नहीं करना। मार्केट अगर आपका रेंज में है और उस रेंज में बाय और सेल सिग्नल लेता है तो उसको आप फॉलो कर सकते हैं। तो उम्मीद कर रहे हैं कि इसका थ्रोली इस्तेमाल कैसे करना वो आप समझ गए होंगे। और इसी टाइम में आप देख सकते हैं कि मार्केट आपको RSI आपको मल्टीपल टाइम कंफ्यूज करेगा। तो आपसे क्या करना है, RSI का इस्तेमाल बंद करना है, LAGUERRE RSI का इस्तेमाल करना है और आप इसको TradingView पे आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले क्या करना है, आपको इंडिकेटर सेक्शन पे जाना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है LAGUERRE RSI indicator. फिर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा ये वाला LAGUERRE RSI EP, और यहाँ पे देख सकते हैं C I V A N C ये वाला आ जाएगा, इसको आपको ऐड कर लेना है। तो इस तरीके से ये आपको ऐड हो जाएगा। और बाकी इसके सेटिंग्स में जाके कलर वलर जो भी अपने हिसाब से रखना चाहते हैं वो अपने अकॉर्डिंग आप एडजस्ट कर सकते हैं। तो इसका मैं आपको एक और एग्जांपल बताता हूँ, BANK NIFTY में भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ भी आप क्लियर कट देख सकते हैं। यहाँ भी देखिए, ये हमें क्या किया है, 20 से नीचे बाई साइड की तरफ सिग्नल दिया है, ठीक है, क्लियर कट बाई साइड की तरफ सिग्नल है, प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ जा रहा है और यहाँ पे क्लैरिटी के साथ दिखा रहा है कि बायर्स के पास स्ट्रेंथ बना हुआ है। लेकिन इसी फेज में अगर आप RSI को देखो तो इसके बेसिस पे भी बाई साइड की तरफ जा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या दिखा दिया कि मार्केट हमारा क्या हो गया, ओवर बॉट हो गया। अगर इसी के बेसिस पे हम यहाँ पे सेल साइड वाला ट्रेड ले लेते हैं तो क्या हो जाएंगे, हम फंस जाएंगे ट्रैप में और हमें हो जाएगा लॉस। यानी यहाँ पे जो नॉइज है, ये नॉइज हमें ट्रैप करवा दे रहा है कई बार। तो इस नॉइज को फिल्टर कौन कर दिया है, ये जो हमारा LAGUERRE RSI जो न्यू इंडिकेटर है, ये इस तरह के नॉइज को आपको आसानी से फिल्टर कर देगा, कोई कंफ्यूजन ही नहीं देगा। इस फेज में हमें जो भी ट्रेड लेना वो क्या ट्रेड लेना, बाई साइड की तरफ ट्रेड लेना। क्यों? क्योंकि स्ट्रेंथ किसके पास है, यहाँ पे जो स्ट्रेंथ दिखा रहा है ये स्ट्रेंथ किसका दिखा रहा है, ये स्ट्रेंथ दिखा रहा है बायर्स का। तो जिसके पास स्ट्रेंथ होगा उन्हीं को हम फॉलो करेंगे, तो ये वाला ट्रेड हम आसानी से ले सकते हैं बेस्ड ऑन दिस इंडिकेटर. तो उम्मीद करते हैं कि इस इंडिकेटर का इस्तेमाल आप लोग समझ गए होंगे और अब से RSI की जगह पे इसका इस्तेमाल करेंगे तो वो ज़्यादा एक्यूरेट रिजल्ट देगा। सो दैट्स ऑल. इस तरह के अगर आपको इन्फॉर्मेटिव कंटेंट पसंद आते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।